समाथ सेविका, कवी और वन्चितों की आवाज उठाने वाली सावित्री बाई जोती राव फुले जिनके जीवन और कृत्तियों के बारे में अभी भी देश के बहुत सारे लोग नहीं जानते यहां तक की बहुत सारी महिलाएं भी इस बात से अंजान हैं कि अगर वे आज सिक्षित हैं, रोजगार की योगे हैं तो वो आखिर किसके प्रयासों के चलते हैं सावित्री भाई फुले का जन्म 3 जन्वरी 1831 को पूने से 50 किलो मिटर दूर पूने के नैगाओं में हुआ था 1840 में 10 वर्ष के उम्र में उनका विवाह जोती राव के साथ हुआ था जो कि उस समय 13 वर्ष की थी उन्होंने एक बालक को गोद लिया था जिसका नाम उन्होंने यश्वन्त रखा जोती राव ने अपनी पत्नी को घर पर ही पढ़ाया और उन्हें सिक्षिका के तौर पर प्रसिक्षित किया बॉंबे गारजियन के 22 नौंबर 1851 में प्रकाशी थे खबर के अनुसार उनकी आगे के सिक्षा की जिम्मेदारी जोती राव के मित्र सखा राम यश्वन्त परांजपे और केशव शिवराम भावलकर ने संभाली सावित्री बाई फुले भारत की पहली महिला ध्यापिका थी घर की देहरी लांग कर बाहर पढ़ाने जाने के उनके इस कदम से आधुनिक भारतिय महिला के सारवजनिक जीवन का प्रारंब होता है उन्होंने अपने पती जोती राव फूले के साथ मिलकर महिलाओ के सिक्षा के लिए महत्तपून काम किया 1848 में उन्होंने देश में पहली महिला स्कूल के स्थापना की जिसके बाद वो पांच अन्य विद्याले खोलने में सफल हुई पांच फरवरी 1852 के एक आवेदन पत्र के अनुसार लड़कियों के लिए पहले तीन स्कूल 3 जुलाई 1851, 17 नमबर 1851 और 15 मार्च 1852 चिपलू नकरवादा, रास्ता पेट और वेडल पेट क्रमशा शुरू किये गए सावित्री भाई फुले इनमे से सबसे पहले स्थापित स्कूल की प्रधाने ध्यापिका थी एक ऐसी महिला जिनोंने 19-वी सदी में छुआ छूट बाल विवा तथा विद्वा विवा निशेद जैसी कुरूतियों के विरुत काम किया उसे हिंदुस्तान ने भुला दिया क्योंकि उनका जन्म एक दलित परिवार में हुआ था उन्होंने भारत में नारी सिक्षा के लिए महत्वपून योगदान दिया भारत में सावित्री बाई और उनके पती दूनों ने मिलकर शूद्र एवं स्त्री सिक्षा आरंब कर नए युक की नीव रखी सत्य शोधक समाज की स्थापना 24 सितमबर 1873 को हुई और सावित्री बाई फूले इस संस्था की एकत्याधिक समर्पित कारे करता थी ये संस्था कम से कम खर्चे पर दहेज मुक और बिना पंडित पुजारियों के विवाहों का आयोजन कराती थी इस तरह का पहला विवा 25 दिसमबर 1873 को संपन हुआ सावित्री बाई की मित्र बाजू बाई निम्बंकर की पुत्री राधा और सीता रामजाबाजी अलहाट की शादी पहली सत्य शोदक शादी थी इस एतिहासिक अवसर पर सावित्री बाई ने स्वैम सभी खर्चे वहन किये इस प्रकार के विवाहों की पद्दती पंजी कृत विवाहों से मिलती जुलती होती थी जो आज भी भारत के कई भागों में पाई जाती है पूरे देश के पुजारियों ने इन विवाहों का विरोध किया और वे इस मुद्दे को लेकर कोट में भी गए फूले दमपत्ती को कठोर परिशानियों का सामना करना पड़ा किन्तु इससे वो अपने पत्स से विचलित नहीं हुए चार फरवरी 1889 को उन्होंने अपने दतक पुत्र की शादी इसी पद्दती से की या विवा आधुनिक भारत में पहला अंतर जातिये विवा था साड़ी अपने थैले में लेकर चलती थी और स्कूल पहुचकर गंदी हुई साड़ी को बदल लेती थी महात्मा जोती बाफुले की मृत्यु सन 1890 में हुई तब सावित्री बाई ने उनके अधूरे कारियों को पूरा करने के लिए संकल्प लिया अगले साल 1857 में प्लेक की भयंकर महामारी फैल दी पूरे शेत्र में प्रती दिन सैकडों लोग इस प्रकोब में मर रहे थे सावित्री बाई ने यश्वंद को छुटी लेकर आने को कहा और यश्वंद के लोटने पर उनकी मदद से उन्होंने सासने परिवार के खेतों में एक हॉस्पिटल खुबाया वे बिमार लोगों के पास जाती और खुद ही उनको हॉस्पिटल तर लेकर आती हाला कि वो जानती थी कि एक संक्रामक बिमारी है फिर भी उन्होंने बिमार लोगों की सेवा और देख भाल करना चारी रखा जैसे ही उनको पता चला कि मुंधवा गाओं के बाहर महारों की बस्ती में पांडू रंग बाबा जी गायक बाड का पुत्र प्लेक से पीडित हो गया है वो वहाँ गई और बिमार बच्चे को पीट पर लाद कर हॉस्पिटल लेकर डॉन इस प्रक्रिया में यह महामारी उनको भी लग गई और दस मार्च 1867 को रात 9 बजे आखिरकार उनकी सांसे हमेशा के लिए थंग गई दीन बंधु ने उनके मृत्यू की खबर को बड़े ही दुख के साथ प्रकाशित किया जो लोग पीट पर अपने पुत्र को बांध कर दुश्मन से लड़ती हुई लक्षमी बाई की बहादुरी का गुनगान करते हैं उन्होंने इस महिला की बहादुरी को पूरी तरह से नजर अंदास कर दिया है जिसने अपनी पीट पर लाद कर एक बिमार बच्चे को बचाया उनका पूरा जीवन समाज में वंचित तब के खासकर महिलाओं और दलितों के अधिकारों के लिए संगर्ष में बीता उनकी एक बहुत ही प्रसिद कविता है जिसमें वो सबको पढ़ने लिखने की प्रेना देकर जाती तोड़ने की बात करती है जाओ जाकर पढ़ो लिखो बनो आत्म निर्भर बनो महनती काम करो ग्यान और धन निकठा करो ग्यान के बिना सब खो जाता है ग्यान के बिना हम चानवर बन जाते हैं इसलिए खाली ना बैठो जाओ जाकर सिक्षा लो तुम्हारे पास सीखने का सुनहरा मौका है इसलिए सीखो और जाती के बंधन को देए